लाख गुलाब लगा लो तुम अपने आंगन में लेकिन जीवन में खुश्पु तो बेटी के आने से ही होगी जी हाँ ये लाइन सिर्फ किताबों और कहानियों में ही नहीं जीवन के लिए भी उतनी ही महत्वपूर्ण है जितना की इंसान को जीने के लिए स्थांस लेना क्योंकि ये मातर शायरी या फिर फिल्मी बाते नहीं है ये जीवन का सत्य है और इसे सत्साबित किया है आरजेडी सुप्रीमो की लाडली बेटी रोहिनी आचार्यनी रोहिनी आचार्यने नहीं इस तिर्फ इन लाइनों को सत्य साबित किया है बल्कि उन लोगों के मुह पर जोड़दार तमाचा चड़ा है जो आज की बेटियों के पैदा होने पर घर में मातम बनाते है रोहिनी आचारे ने ना सिर्फ अपनी बेटी होने का फर्स निभाया है बलकि उन्होंने ये भी साबित कर दिया है कि वो अपने पिता की बेटी होने के साथ साथ एक अच्छी इंसान भी है हम सब में शायद ही ऐसा कोई इंसान होगा जो ये नहीं जानता होगा कि आखिर आज हम रोहिनी आचारी की आज इतनी तारिफ क्यों कर रहे हैं। पिसले दिनों ही आरजेडी सुप्रीमो लालु यादव की किटनी ट्रांस्प्लांट की गई। आपरेशन सफल भी रहा और लालु ने ट्विटर पर खुद ही अपने बहतर स्वास्त की जानकारी दी थी। लालु यादव आज बिलकुल स्वास्त हैं। आखिरकार ये चमतकार हुआ तो कैसे हुआ। ये चमतकार हुआ तो सिर्फ और सेफ उनकी वेटी रोहिनी आचारी की वज़े से। रोहिनी ने उन्हें अपनी एक किटनी दान दे दी है। जिसकी वज़ा से बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री की उम्र और बढ़ गई है। है ना हैरान करने वाली बात। रोहिनी अचारी के पिता को किटनी देने की बात सोशल मीडिया पर जब से आई तब से हर कोई रोहिनी जैसी बेटी पानी की दुआ मांगने लगा। रोहिनी सोशल मीडिया पर खूप छाई ताथी साथ ये भी बाते हुई कि लालू बहुत ही खुशनसीब हैं जो उनको रोहिनी जैसी बेटी मिली। हालकि यहां आलोचना का दौर भी जारी रहा जहां एक तरफ लोग रोहिनी को देवी जैसा दर्जा दे रहे हैं वही लोग उन्हें पिता के नाम में शामिल होने का आरोप भी लगा रहे हैं प्रतिमा नाम की महिला ने शुपकामनाय देते हुए उनके पिता द्वारा किये गए घोटालो और लालू की मुख्यमंत्री कारेकाल के द्वरान किये गए कृत्यों को याद दिलाया और कहा कि कर्मों का फल अवश्य मिलता है वहें एक अन्य यूजर राजीव ने ट्वीट किया आपका ये त्याग वास्तब में काबिले तारीफ है परंतु चुकी मैं 1992-2005 वाले दौर में सांस लेने वाला एक हैश्टेग भिहारी रहा हूं इसलिए ये बात कह रहा हूं कि आपका ये कृत्त आपके पिता द्वारा कि गए पापों में से आपकी एक हिस्सेदारी को कम नहीं कर सकता आपकी जानकारी के लिए बता दे कि बहुत चर्चित चारा खुटाला के विपिन मामलों में CBII की विशेश अदालत की और से दोशी करार दिये जाने के बाद लालु प्रसाद यादव ने लंबे समय तक राच बता दे के रोहिनी आरजडी सुप्रीमो और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालु यादव के नौ बच्चों में से एक हैं हाला कि अभी तक उन्होंने किसी भी राजनेतिक पार्टी को जोईन नहीं किया है लेकिन भारत के राजनेतिक मामलों को लेकर सक्रिय रहती है और राजनेतिक टिपनिया भी करती रहती हैं। प्रती दिल से आभार प्रकट करती हूँ। आप सब का विशेश प्यार और सम्मान मिल रहा है। मैं भावुक हो गई हूँ। आप सब को दिल से आभार कहना चाती हूँ। जिसका पती सूरज शेहर में नौकरी करता था। पती की गैर मौझूदगी में निहारिका ने अपने सास ससुर की देखभाल अपने माता पिता की तरहा की। काफी दिनों तक ये महिला भी सोशल मीडिया पर चाय रही और हर कोई इसके जैसी बहू पाना के भी कामना कर रहा था। देश के ऐसी कई बेटिया हैं जो अपने घर से बाहर निकल कर अपने माता पिता के साथ अपने घर को चलाने में उनका हाथ पचाती है। Bureau Report Times 24 News